नमस्ते, मैं हूँ किशोर रजवानी और अब आज की ताजा खबर प्रमूल के लोगों के लिए OCI कार्ट के नियमों में राहत देने का भी ऐलान किया है इस मौके पर प्यमोदी ने ज्रोयल में बसे भारतियों के सामने बदलते भारत की तस्वीर भी रखी है और अपने स्वागत के लिए शुक्रिया भी किया प्यमोदी के जौरे पर भारत ज्रोयल के बीच साथ समझोतों पर एहन सहमती बने शत्तर वर्षों में पहली बार इसी भारतिय प्रधान मंत्रिक आना ये अपने आप में एक खुशी का भी अवसर है और कुछ सवाल या निशान भी है दिल्ली मुंबई तेल अविव विमान सेवा शुरू कर दी जाएगी भारतिय समुदाय के जिन लोगों ने इसराइल में कंपलसरी आर्मी सर्विस की है उन्हें भी अपसे OCI कार मिल जाएगा बहुत ही जल्द भारत सरकार इसराइल में इंडियन कल्चरल सेंटर खोलने जा रही है इंडियन कल्चरल सेंटर आपको सदेव आपकी भारतिय संस्कुर्टे से जोड़ करके रखेगा प्रणे एक बड़ी सौगात भारती समुदाय को दी गई है जी भारती समुदाय को काफी बड़ी सौगात है इस द्रश्टी से भी क्योंकि भारत और इसराइल के बीच में जो कुष्मितिक संबने वो बले ही 25 बरत पुराने हो लेकिन पहली बार भारत का प्रणे मंत्री इसराइल की धच्टी पर पहुंचा है और ये अपने आप में बहुत बड़े बड़ा मील का पत्थर साबिच हो सकता है भारत और इसराइल के रिष्टों में इस लिहाद से और इसलिए भारत और इसराइल के बीच में चुकि अब तक कोई सीधी विमान सेवा नहीं थी इसलिए प्रधान मंत्री ने इसका एहलान किया कल जब तेल अवीव कन्वेंशन सेंटर में वो भारती समुदाय से रूबरू थे और महतुपून बात ही कि ये केवल भारती प्रधान मंत्री का भारती समुदाय के लोगों से समवाद नहीं था बलकि भारत इसराइल के दोनों प्रधान मंत्री उस जगह पे मौझूद थे दोनों ने ही भारती समुदाय को संबोदित किया यहीं भारत और इजराइल के बीच में जो सद्वियों पुराने सांस्पितिक रिष्टे रहे हैं उनको राजनितिक रिष्टों के तौर पर मजबूत करते हुए दोनों ने आगे का जो रोड मैफ है वो सपश्ट किया कि भारत और इजराइल किस तरीके से आगे मिलकर और आगे साथ बड़ते काम करेंगी साथ समझवते जो हुए हैं दोनों मुलकों के बीच में उनका खाका भी सपश्ट किया गया इसरैल के राशच्टपती प्रधान मंतरी नरेंदर मूदी बड़े से हॉल में लोगों से हाथ मिलाते और परिच्च लेते दिखे पि-म मूदी ने दौरे के दूसरे दिन इसरैल के राश्टपती से मुलकात की जहां दोनों निताओं ने एक दूसरे की दिल खोल कर तारीफ की इस से पहले इसराइल के राश्टपती और पी-एम मोदी एक साथ बड़े से हॉल में दाखिल हुए जहां कई लोग पहले से मौजूद थे हॉल में आते ही इसराइल के राश्टपती ने भारतिय प्रतियों से मुलाकात करनी शुरू की तो वहीं प्रधान मंतरी मोदी ने इसराइल के अधिकारियों से परिचे लिया इस दोरान राश्पती रुविन रिवलिन ने एक महिला अधिकारी का परिचे पियम मोदी से कराया सबसे मिलने के बाद दोनों निता अपने अपनी सीट पर बैठे जिसके बाद दोनों निताओं के बीच बातचीत का सिलसला शुरू हुआ इस्राइल के राश्रपती ने PM मोदी की तारीफ की और भारत को सच्चा दोस्त करार दिया साथी रिवलिन ने PM मोदी के मेक इन इंडिया मिशन की तारीफ करते हुए प्रधान मंतरी नेतन याहू की तरह ही मेक विद इंडिया की बात की इस्रेयल के राश्टपती ने पेम मोदी के विजन की दिल खोल कर तारीफ की जिसके बाद बारी आई प्रधान मंतरी मोदी की जिन्होंने हिंडी में बोलना शुरू किया जिसे वहां मौजूद एक महिला अधिकारी ने अनुवाद कर इस्रेइल के राष्टपती को समझाया यहां पियम मोदी ने शांदार स्वागत के लिए इस्रेइल को धन्यवाद दिया साथी मेक विद इंडिया की बात करने पर खुशी जताई पियम मोदी ने इस्रेइल का मतलब भी अपने अंदाज में बताया इस्रेइल के राष्टपती प्रोटोकॉल तोड़ कर पियम मोदी को सड़क तक लेने आये जिसे लेकर भी पियम ने उन्हें धन्यवाद दिया इससे पहले इस्रेइल पहुंचे प्रधान मंत्री मोदी का मंगलवार को तेलवीवी एरपोर्ट पर भव्य स्वागत किया गया जिसके बाद प्रधान मंत्री कई कारेकरों में शामिल हुए जिसके बाद इस्रेयल के प्रधान मंत्री Benjamin Netanyahu और PM Modi ने संयुक्त बयान दिया और दोनों देशों के रिष्टों की मजबूती पर जोर दिया वहीं इस्रेयल के प्रधान मंत्री ने बहुत हलके फुल के अंदाज में PM Modi के योग के प्रती समर्पन की तारीफ की दोनों नेताओं ने संयुक्त बयान में आतंकवाद के खिलाफ लड़ाई लड़ने के प्रतिबत्ता दोराई इससे पहले प्रधान मंत्री मोदी येरुशलम पहुंचे जहां दूसरे विश्विद्द के दौरान शहीद हुए यहूदियों को शद्धाजली दी दूसरे विश्विद्द के दौरान खरीब 30 लाग से जादा यहूदियों को जर्मिनी की नाजजी सेना ने मार दिया था जिनकी याद में ये समारक बनाया गया है गोल आकार में बने इसमारक में शहीद हुए यहूदियों की तस्वीरें भी लगी है जिसके नीचे खुले फर्ष के बीच में एक जोती जलाए गई है जो हमेशा जलती रहती है पियम मोदी जब यहां पहुँचे तो उन्हें पहले समारक के बारे में जानकारी दी गई इसरेल के प्रधान मंतरी ने खुद पियम मोदी को समारक की दीवारों पर बने निशान दिखाए और उनके बारे में बताया जिसके बाद शहीदों की याद में प्रार्थना का आयोजन हुआ यहां पीली और काली ड्रेस पहने लड़कियों के एक ग्रूप ने प्राथना गाई इस दौरान पियम मोदी बेहत गंभीर मुत्रा में दिखे समारक के ब्रहमन के बाद पियम ने यहां विजटर्स बुक में संदेश भी लिखा विज़े दौरे के पहले दिन प्रधान मंत्री मोदी ने यरुशलम में डैंजिगर फ्लार फ्लार फ्लार्म का भी दौरा किया जो अलग-अलग भलों की खेती और उनकी खास कॉलिटी के लिए मशूर है यहां पियम मोदी को फार्म की सेर कराए गई जिसके बाद इस्रेयल की सरकार ने प्रधान मंत्री के सम्मान में गुल दाओदी के फूल को मोदी का नाम दिया बदले में प्रधान मंत्री ने भी बेन्यमिन नेतनियाओ को तीन तरह के तोफे दिये इनमें केरल से लाए गई कॉपर प्लेट थी, जिनमें कोच्ची के यहूदियों के इतिहास का जिक्र है पीम ने तोरा स्क्रोल भी भेंट किया, हाथ से लिखे स्क्रोल को केरल के यहूदी समुदाये ने दान दिया है साथी दक्षन भारत में सजावट के लिए इस्तमाल होने वाला मुकुट भी उपहार में दिया